Hello guys, welcome to ride with bike Rajat YouTube channel. Simple energy की सिंपल वन इलेक्ट्रिक स्कूटर को 15 अगस्त के दिन लॉन्च कर दिया गया था, जिसका लाइव लॉन्च इवेंट वाला वीडियो मैंने अपने चैनल पर अपलोड किया था। उसके बाद से ही कमेंट आने स्टार्ट हो गए। आप लोगों में से काफ़ी सारे लोगों का इस इलेक्ट्रिक स्कूटर से रिलेटेड कमेंट है, काफ़ी सारे ऐसे आपको कन्फ्यूज़न है जिसके बारे में आप जानना चाहते हैं, वो सारे कन्फ्यूज़न आपको इस वीडियो में दूर होता हुआ दिखने को मिल जाएगा। आपको मैं बता दूं, इसमें 30 से 40 ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट को मैंने आ, कमेंट में से आउट किया है जिसके बारे में हर कोई जानना चाहता है। जैसे इसका प्राइस कितना है, Subsidy कितना है, EMI कब कितने रुपए से होगा और इसकी डिलीवरी कब तक होगी और इसको आप कैसे बुक कर सकते हैं और अगर आप बुक कर दिए तो आप कैसे फुली रिफंडेबल अमाउंट से कैंसिल कर सकते हैं, इसका जो FAKE Website है वो आप कैसे पहचान सकते हैं, FAKE Website और रियल वेबसाइट के बारे में भी आपको इसमें जानने को मिलेगा और सिटी वाइज इसका Subsidy कितना होने वाला है और क्या आपको इसमें लाइसेंस की ज़रूरत है। काफ़ी सारे ऐसे सवाल है जिसके बारे में आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा, जिसमें से एक इंपॉर्टेंट सवाल ये भी है, काफ़ी सारे लोगों को ये भी क्वेरी आया आया हुआ है कि इसकी बैटरी की वारंटी कब तक है, व्हीकल की वारंटी कब तक है और भी काफ़ी सारे ऐसे सवाल है जिसके बारे में हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो आप लोग वीडियो पर बने रहिएगा। तो चलिए आगे इस टॉपिक को कंटिन्यू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं इस इलेक्ट्रिक स्कूटर की वारंटी और इसकी बैटरी की वारंटी के बारे में। तो सबसे पहला चीज़ मैं आपको बता दूं कि सुभाष राजकुमार जो हैं ये Simple Energy के फाउंडर और सीईओ है। तो इन्होंने एक ट्वीट करके अपना एक इन्फॉर्मेशन अपडेट किया है कि जो जो लोग पूछ रहे हैं कि इस व्हीकल की वारंटी कितनी है, तो आप यहाँ पे आंसर देख सकते हैं। तीन साल आपको व्हीकल की वारंटी भी मिलती है और तीन साल आपको बैटरी की वारंटी मिलती है। तो I think अब आपको क्लियर हो चुका होगा, ये ऑफिशियल अपडेट आपको मिल चुका होगा कि इस इलेक्ट्रिक स्कूटर की वारंटी कितनी है और इसकी बैटरी की वारंटी कितनी है। नेक्स्ट पॉइंट हम कवर करने वाले हैं, क्या आपको सिंपल वन इलेक्ट्रिक स्कूटर में स्पीकर देखने को मिलता है। जैसा कि ओला इलेक्ट्रिक स्कूटर में आपको स्पीकर दिया गया है म्यूजिक सुनने के लिए, क्या आपको Simple Energy की इलेक्ट्रिक स्कूटर में भी स्पीकर देखने को मिलता है? तो इसका आंसर भी आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप एक ट्वीट के जरिए देख सकते हैं, एक बंदे ने यहाँ पे पूछा हुआ है कि क्या सर आपकी इलेक्ट्रिक स्कूटर में स्पीकर दिया हुआ है, तो यहाँ पे उनका जवाब है कि नहीं। तो यानी आपको इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में स्पीकर देखने को नहीं मिलेगा, इसका जो साउंड आता है वो मोटर से ही निकल के आता है। तो इसमें आप म्यूजिक ऑन the way पे नहीं सुन सकते, जैसा कि आप ओला के इलेक्ट्रिक स्कूटर में सुन सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करते हैं Simple Energy की FAKE Website के बारे में। Simple Energy की एक FAKE Website है जहाँ पर लोगों का पैसा लिया जा रहा है और उनको कोई भी कंफर्मेशन मैसेज नहीं आ रहा है, तो उसके बारे में भी इस वीडियो में आपको देखने को मिलने वाला है। Simple Energy ने एक ट्वीट करके एक अपने कस्टमर को बताया है कि उनका एक FAKE Website है जहां पे लोगों का पैसा लिया जा रहा है और मेरे पास भी ऐसा कमेंट आया हुआ था कि एक FAKE Website भी है जिसके थ्रू लोगों का पैसा लिया जा रहा है। तो उसके बारे में आपको बताता हूँ कि यहाँ पे आप ओरिजिनल और वर्सेस जो FAKE Website है उसको आप कैसे पहचान सकते हैं।
जो इमेज शेयर किया गया है, ट्वीट के थ्रू एक इमेज शेयर किया गया है, उस इमेज के थ्रू और मैं जो ऑफिशियल वेबसाइट पे जा रहा हूँ, ओरिजिनल वेबसाइट पे जा रहा हूँ, उसमें आपको क्या अंतर देखने को मिलने वाला है। और यहाँ मैं आपको बता दूँ, इनको जो ओरिजिनल वेबसाइट पे उस पर जाने का एक आसान तरीका आपको ये है कि आप Instagram पे इनको फॉलो कीजिए या फॉलो कीजिए या नहीं कीजिए, बट Instagram के अकाउंट पे जाएंगे तो वहाँ पे इन्होंने अपना जो ओरिजिनल वेबसाइट है उसका लिंक वहाँ पे दिया हुआ है। और एक माध्यम है, आप ट्विटर पे भी इनको जाके देख सकते हैं, वहाँ पे भी इनका ऑफिशियल लिंक दिया हुआ है। तो उस लिंक के थ्रू मैं उस पर क्लिक करके दिखाता हूँ और जो ट्वीट के और जो ट्वीट के थ्रू इनका इमेज शेयर किया गया है उसमें मैं दिखाता हूँ कि क्लोन वेबसाइट और रियल वेबसाइट में क्या आपको थोड़ा बहुत फ़र्क देखने को मिलने वाला है, जिससे आपका भी पैसा बर्बाद ना हो, आप भी सचेत हो जाए कि ऐसा भी कुछ यहाँ पे चल रहा है। तो इसके लिए आप गूगल क्रोम में जाएंगे, Simple Energy का ऑफिशियल वेबसाइट लिख के सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे इस तरह का कुछ देखने को मिल जाता है। बट अगर आप चाहते हैं कि सेफ तरीके से आप जाएं तो आप Instagram पे जाइए। Instagram पे जाने के बाद आप सर्च कीजिए यहाँ पे Simple Energy, तो Simple Energy यहाँ पे आपको लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा, या आप ट्विटर पे भी जा सकते हैं और यहाँ पे आपको लिंक देखने को मिल जाएगा। इस लिंक पे आप क्लिक कीजिए तो ये एक सेफ माध्यम हो जाता है कि आप ऑफिशियल वेबसाइट पे ही जा रहे हैं। तो यहाँ पे जैसे मैंने यहाँ पे किया तो इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि आगे का प्रोसेस दिखा रहा। तो यहाँ पे हम चल जाते हैं कंपनी के ऑफिशियल वेबसाइट पेज पे, और मेरा यहाँ पे नेट थोड़ा सा स्लो चल रहा है जिसके वजह से ये थोड़ा लेट से ओपन हो रहा है। तो ये हम आ जाते हैं इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरह का इंटरफेयर आ रहा है और इंटरफेस आ रहा है। और यहाँ पे आप अगर देखें तो यहाँ पे भी आपको इस तरीके से कुछ लिखा हुआ देखने को मिलता है। वहीं जो फेक वेबसाइट है उस पर मैं दिखाता हूँ कि किस तरह से देखने को मिलता है। तो फेक वेबसाइट पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको ब्लैक और वाइट में ही लिखा हुआ देखने को मिल रहा है ओरिजिनल में, बट फेक वाले में आपको कलर देखने को मिलता है। और यहाँ पे भी अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे भी आपको इस तरह का लोगो देखने को मिल रहा है। यहाँ पे भी सिंपल वन है, ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ है, ऊपर में लिखा हुआ है, ठीक है। और अगर मैं क्रोम पे जाता हूँ, एक बार मैं आपको क्रोम पे दिखाता हूँ। अगर आप क्रोम ब्राउज़र पर जाते हैं तो यहाँ पे आपको देखिए ये लॉक किया हुआ Simple Energy लिखा हुआ देखने को मिलता है, बट जो फेक वेबसाइट है उसमें आप देख सकते हैं वहाँ पे कुछ अलग ही साइन है। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे भी आपको इस तरीके से लगा हुआ देखने को मिलता है लोगो, बट जो फेक वेबसाइट है वहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का नहीं है। और ये आपको यहाँ पे भी चेक करना है। तो ये आप ओरिजिनल वेबसाइट पे हैं, इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं अगर आप फेक वेबसाइट पे चल जाते हैं तो। नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करते हैं, अगर जिन्होंने प्री बुक किया है इस इलेक्ट्रिक स्कूटर को और उनके पास कोई भी कंफर्मेशन मेल या मैसेज नहीं आया हुआ है तो उसके ऊपर कंपनी का क्या कहना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐसे काफ़ी सारे लोगों का ऐसा हुआ भी है, कोई भी कंफर्मेशन कोई भी मेल नहीं आया है। तो कंपनी ने यहाँ पे ट्वीट करके बताया कि आप अपने ईमेल को एक बार फिर से चेक करें। स्पैम फोल्डर में भी जाके आप अपने ईमेल आईडी में एक बार चेक कर सकते हैं कि उसमें कोई मैसेज गया है या नहीं, या फिर आप दो से तीन दिन रुक सकते हैं। कंपनी अपने वेबसाइट पे ये अपडेट कर दे रही है, अपडेट कर रही है और इनके वेबसाइट पे ये काम चालू है, जिसके लिए कंपनी ने 10 दिन का वर्किंग टाइम मांगा हुआ है। वो भी ट्वीट आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कंपनी बोल रही है कि हम अपने वेबसाइट पे काम कर रहे हैं, 10 दिन के अंदर ये सारे चीज़ों को रिजॉल्व कर दिया जाएगा। तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहें, अगर आपने ऑफिशियल वेबसाइट से बुक किया है तो आपके पास भी मैसेज आ जाएगा, कंपनी का ऐसा कहना है। तो चलिए बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट के बारे में, क्या आप इस इलेक्ट्रिक स्कूटर का टेस्ट राइड अभी फ़िलहाल के लिए कर सकते हैं? तो इस पर भी कंपनी का एक ट्वीट आया हुआ है जहाँ पर कंपनी बता रही है कि फ़िलहाल ये अभी अवेलेबल नहीं है टेस्ट राइड के लिए। नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करें कि इस इलेक्ट्रिक स्कूटर की डिलीवरी कब से स्टार्ट होगी, तो मैं आप लोगों को बता दूं, कंपनी ने ऐसा बताया है कि इस इलेक्ट्रिक स्कूटर की डिलीवरी वो अगले साल 2022 के जनवरी से स्टार्ट करने वाली है। डेट उन्होंने फाइनल नहीं किया कि एक तारीख या सात जनवरी या आठ जनवरी, ऐसा कुछ फाइनल नहीं किया है, बट कंपनी ने ये बताया कि जनवरी 2022 से वो अपने जितने भी बाइक को बुक किया गया है उनको वो डिलीवर करना स्टार्ट करने वाले। अगले जो पॉइंट के बारे में हम बात करने वाले हैं वो सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला सवाल है और सबसे इम्पोर्टेंट सवाल है Subsidy. इस इलेक्ट्रिक स्कूटर की Subsidy कितनी मिलने वाली है? तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, एक Subsidy के ऊपर मैं एक फुल डिटेल्स वाला वीडियो बनाने वाला हूं, जो कि पूरे इजी तरीके से आपको सब गुना भागा सब चीज़ बताऊंगा कि कैसे एक Subsidy निकाला जाता है, कितना रुपये कहाँ से सिटी वाइज है। बट फिर भी आप टेंशन नहीं लीजिए, मैं आपको इस वीडियो में भी बताने वाला हूँ कि इस इलेक्ट्रिक स्कूटर की Subsidy कहाँ कहाँ मिलने वाली है। और जो एक सेपरेट वीडियो बनाऊँगा Subsidy का, वो एक फुल डिटेल्स बताऊंगा कि सेंट्रल गवर्नमेंट कितना देती है, कितना परसेंट होता है, अप टू कितना परसेंट तक Subsidy मिलता है और किस स्टेट में कितना तक Subsidy है, अर्ली बर्ड ऑफर क्या है Subsidy का, और ऑन रोड कहाँ पे है, कहाँ पे इंश्योरेंस लगेगा, कहाँ पे आपको रोड टैक्स लगेगा, सारा कुछ आपको उस वीडियो में हुआ देखने को मिल जाएगा। बट इस वीडियो में मैं आपको एक छोटा मोटा एक आइडिया दे देता हूँ। दोस्तों ऐसे पांच स्टेट है जहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट आपको Subsidy देती है। सबसे पहला है दिल्ली, यहाँ पे आपको स्टेट गवर्नमेंट पंद्रह हज़ार का Subsidy देती है। जो सिंपल वन इलेक्ट्रिक स्कूटर है उसका एक्स शोरूम प्राइस एक लाख नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। मान के चलिए कि एक लाख दस हज़ार है, तो आप एक लाख दस हज़ार में से पंद्रह हज़ार Subsidy का माइनस कर दीजिए, तो उसके बाद आपका इसका एक्स शोरूम प्राइस निकल के आता है नाइन्टी फाइव थाउजेंड, पंचानवे हज़ार रुपये इसका एक्स शोरूम हुआ। बट यहाँ पे आपको दिल्ली में आपको छः से सात हज़ार इंश्योरेंस का लगने वाला है, तो नाइन्टी फाइव थाउजेंड प्लस आप सात हज़ार पकड़ के चलिए, ये आपका एक्स शोरूम प्राइस निकल के आएगा दिल्ली का। वहीं सेकेंड बात करें तो गुजरात, गुजरात में आपको स्टेट गवर्नमेंट बीस हज़ार का Subsidy देती है, तो वहाँ पे आपका इसका एक्स शोरूम प्राइस है वो नब्बे हज़ार का पड़ जाता है। किसी किसी स्टेट में आपको आरटीओ भी लग रहा है, किसी स्टेट में आपको आरटीओ नहीं भी लग रहा है, इंश्योरेंस आपको सिर्फ देना पड़ता है। तो यहाँ पे फिलहाल ये अपडेट अभी है कि यहाँ पे आपको नब्बे हज़ार एक्स शोरूम प्राइस इस इलेक्ट्रिक स्कूटर का पड़ने वाला है। और वैसे भी कंपनी कुछ हफ्ते में, मतलब नेक्स्ट वीक होने से पहले, जो Simple Energy की वेबसाइट है वहाँ पे कंपनी भी अपना एक जो Subsidy वाला ऑफर है, Subsidy वाला State Wise कितना आपको Subsidy मिल रहा वो अपडेट करने वाली है अपने वेबसाइट पे, तो वो भी आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। वो भी जब अपडेट आ जाएगा, उनके वेबसाइट पे अपडेट हो जाएगा, तो मैं आपको Instagram पे अपडेट कर दूंगा।
थर्ड पॉइंट पे चले तो थर्ड नंबर पे जो है वो है महाराष्ट्र। यहाँ पे आपको दस हज़ार का सब्सिडी देखने को मिलता है। तो एक लाख दस हज़ार आपके एक्स रूम जो प्राइस है सिंपल वन का, तो यहाँ पे दस हज़ार सब्सिडी माइनस करने के बाद एक लाख एक्स रूम इसका प्राइस हो जाता है। वहीं राजस्थान की बात करें तो यहाँ पे भी आपको दस हज़ार रुपये का सब्सिडी देखने को मिलता है और यहाँ पे भी आपको ex showroom price simple one का एक लाख होने वाला है। वहीं मेघालय की बात करें तो मेघालय सरकार तीस हज़ार रुपये का आपको सब्सिडी देती है। तो यहाँ पे आपको सबसे कम प्राइस देखने को मिलने वाला है, जो कि अस्सी हज़ार एक्स शोरूम प्राइस होने वाला है सिंपल वन का। और यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे इकतीस दिसंबर 2021 से पहले अगर पैंतीस हज़ार व्हीकल मेघालय सिटी में इलेक्ट्रिक स्कूटर रजिस्टर हो जाते हैं तो यहाँ पे सब्सिडी देना सरकार बंद कर देगी। आपको मैं एक बार फिर से बता दूँ, मेघालय में सबसे ज़्यादा सब्सिडी मिल रहा है तीस हज़ार का, बट ये आप फ़ायदा तभी तक उठा सकते हैं जब तक इस स्टेट में पैंतीस हज़ार इलेक्ट्रिक व्हीकल रजिस्टर्ड नहीं होती है। पैंतीस हज़ार इलेक्ट्रिक व्हीकल रजिस्टर्ड हो जाएगी तो यहाँ की जो गवर्नमेंट है वो आपको सब्सिडी नहीं देने वाली है। और ये ऑफर है सिर्फ इकतीस दिसंबर 2021 से पहले तक। तो अगर आप लोग मेघालय के हैं तो यहाँ पे ये ऑफर का फ़ायदा उठा सकते हैं।
क्या बोला तूने?
तो दोस्तों ये थे पांच स्टेट जहां पे आपको स्टेट गवर्नमेंट सब्सिडी देती है। बाकी और भी तेरह ऐसे स्टेट गवर्नमेंट शामिल होने वाले हैं सब्सिडी देने में, जो कि अप्रैल 2000 पहले से इंक्लूड होने वाले हैं, जिसमें आपको कर्नाटका, बिहार, यूपी और ये बंगाल देखने को मिलने वाला है। तो ये जिनमें आपको स्टेट गवर्नमेंट सब्सिडी नहीं देती है उन क्षेत्रों में आपका जो एक्स शोरूम प्राइस होने वाला है वो एक लाख नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये ही होने वाला है। और उसमें आपको कहीं कहीं आपको आर टी ओ टैक्स देना होगा और उसमें इंश्योरेंस भी आपको इंक्लूड करके ऐड करना होगा। इसका इसका अपडेट जो है वो कंपनी अपने वेबसाइट पे करने वाली है, उसके बाद ही कुछ बोला जा सकता है। तो चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट के बारे में। तो नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करें तो जिन्होंने भी इस इलेक्ट्रिक स्कूटर को प्री बुक कर चुके हैं और वो कलर को चेंज करना चाहते हैं, उनको ये कलर पसंद नहीं आ रहा, तो वो आप कैसे कलर को चेंज कर सकते हैं। तो इसका पहले ऑफिशियल वेबसाइट पे अपडेट नहीं था, बट अब कंपनी ने इस पर अपडेट कर दिया है कि आप वहाँ पे जाके आप अपने कलर को भी चेंज कर सकते हैं, जो भी आपको कलर लेना है। जैसा कि आप अभी स्क्रीनशॉट देख सकते हैं, यहाँ पे आपको चेंज कलर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि पहले आपको इसमें देखने को नहीं मिलता था। तो टाइमली इस पर कंपनी ऑटोमेटिक अपडेट करना स्टार्ट कर दी है। इस पर और भी काफ़ी सारे अपडेट होने वाले हैं वेबसाइट पे। अगला जो पॉइंट होने वाला है वो भी काफ़ी ज़्यादा पूछा जाने वाला सवाल है, जो कि इस इलेक्ट्रिक स्कूटर का ईएमआई कितना होने वाला है, एवरी मंथ इंस्टॉलमेंट कितना होने वाला है। तो इस पर अभी तक कंपनी का कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं आया है, बट मीडिया रिपोर्ट के माने तो इसका जो स्टार्टिंग है वो मिनिमम तीन हज़ार रुपये पर मंथ से लेकर अप टू पाँच हज़ार रुपये पर मंथ तक इसका ईएमआई होने वाला है। जैसे भी कुछ इस पर अपडेट आता है उसको भी मैं Instagram पे अपडेट कर दूंगा, और इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे कहाँ पे आपको EMI का ऑप्शन देखने को मिलेगा उसका भी अपडेट आपको Instagram पे देखने को मिल जाएगा। अगला जो पॉइंट है वो है फुल्ली रिफंडेबल अमाउंट हम कैसे ले सकते हैं। अगर आपने इस इलेक्ट्रिक स्कूटर को प्री बुक कर दिया है और आप किसी भी रीज़न से इसको कैंसिल करना चाहते हैं और अपने जितना भी अमाउंट पे किया था वन नाइन फोर सेवन आप उसको फुल्ली रिफंडेबल चाहते हैं तो आप उसको कैसे कर सकते हैं। इस पर कंपनी ने अभी ऑफिशियल वेबसाइट पे कोई भी ऐसा कुछ अपडेट नहीं किया है जिससे आप अभी उसको वापस मंगवा सकते हैं। बट कंपनी ने अभी बोला है कि आप 10 दिन रुकिए, 10 दिन के बाद आपके अकाउंट में वो पैसा रिफंड कर दिया जाएगा, क्योंकि उनके वेबसाइट पर ये अपडेट होने वाला है जहाँ से आप कैंसिल भी कर सकते हैं प्री बुक को और वहाँ से आप फुल्ली रिफंडेबल अमाउंट को वापस मंगवा सकते हैं। और यहाँ पे कंपनी आपसे एक भी कोई भी सवाल नहीं पूछने वाली है, यहाँ पे भी आप अभी देख सकते हैं। तो ऐसा भी अपडेट ट्वीट किया गया है कंपनी की तरफ से कि जिन्होंने प्री बुक किया है अगर वो कैंसिल करना चाहते हैं तो उनको फ्री जो फुल अमाउंट है उनको वो फुल अमाउंट ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा विद इन टेन डेज़ के अंदर। अगला जो सवाल है वो ये है कि सर हम अपार्टमेंट में रहते हैं और ग्राउंड फ्लोर में हमारे पास कोई भी चार्जिंग सॉकेट की सुविधा नहीं है और हम अपने रूम में ले जाके ऊपर फ्लोर पे ले जाके हम इसको चार्ज करना चाहते हैं तो हम क्या करें। अगर जो लोग रेंट पे रहते हैं उनको भी ये दिक्कत आ रही है कि हम सर रेंट पे रहते हैं तो हम इस, इस इलेक्ट्रिक स्कूटर को कैसे चार्ज कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं बता दूं इसमें कंपनी आपको दो बैटरी देती है, एक जो फिक्स रहती है, एक बैटरी जिसको आप रिमूव कर सकते हैं, और जो बैटरी रिमूव होती है उसका वज़न सात किलो होने वाला है। तो इसको आप ले जाके चार्ज कर सकते हैं, जिसको चार्ज करने में करीबन दो से ढाई घंटे लगते हैं, और जो फिक्स बैटरी है उसको चार्ज करने में थोड़ा सा और ज़्यादा टाइम लगता है। तो बट यहाँ पर कंपनी ने जो बताया जो फिक्स बैटरी है वो कैसे काम करेगी ये अभी कंपनी ने नहीं बताया है। बट जो रिमूवेबल बैटरी है जिसको आप रिमूव करके लेके जाके चार्ज कर सकते हैं, उसको आप चार्ज करके फिर से लगा सकते हैं, और उसको लगाने के बाद आपको साठ से सत्तर किलोमीटर तक का ड्राइव रेंज देखने को मिल जाएगा। मतलब दोनों बैटरी को चार्ज होने में करीबन चार से साढ़े चार घंटे लग जाते हैं। तो अगर आप एक बैटरी को चार्ज करते हैं, जैसे जो फिक्स है उसको तो आप चार्ज नहीं कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे ऊपर ले जाके, बट जो रिमूव कर सकते हैं जिसको आप चार्ज कर सकते हैं, जो सात किलो का बैटरी आता है उसको अगर आप चार्ज करते हैं तो आपको साठ से सत्तर किलोमीटर का रेंज मिल जाएगा। तो आप डेली उसको चार्ज करके ही आप चला सकते हैं, जैसे जिसमें आपको साठ से सत्तर किलोमीटर का ड्राइव रेंज मिलेगा। अगर दोनों बैटरी चार्ज हो जाती है तब आपको दो सौ तीन किलोमीटर का ड्राइव रेंज देखने को मिल जाता है, जैसा कि आप ये क्लिप अभी देख सकते हैं।
We have one battery pack which is removable. It is a 7 kg battery pack which you can easily remove, take home, charge it, or even if you don't have a charging station, you want to travel around 60-70 kilometers, the battery pack will do it for you. You don't have to really worry about getting home. You can remove it, charge it any, any 15 amp socket that you can find.
Next जो सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला सवाल है जो कि है आईडीसी, कि सर ये आईडीसी क्या है। तो देखिए आईडीसी होता है इंडियन ड्राइव साइकिल। एक आप मान के चलिए कि जो आप साइकिल चलाते हैं उसके जो रफ्तार होता है वो मैक्सिमम जाता होगा बीस से तीस का आप स्पीड चला सकते हैं मैक्सिमम। तो यहाँ पे अगर आपको स्कूटर में ये आईडीसी दिया गया है, इसका मतलब आप स्पीड को ज़्यादा कम और रेस दे के नहीं चला सकते, हाई स्पीड लो स्पीड ऐसे करके नहीं चला सकते। एक आप स्पीड बना के चलिए, लो स्पीड बना के चलिए, जैसे तीस से चालीस का आप अगर स्पीड बना के चलते हैं तो आपको इस स्कूटर में 236 किलोमीटर तक का ड्राइव रेंज देखने को मिल जाएगा, जिसको बोलते हैं आईडीसी। मतलब आप आराम से इसको चलाइए, जैसे साइकिल का टॉप स्पीड जैसा होता है, स्कूटर में आप वो मिनिमम स्पीड बना के चलिए, तीस से चालीस का स्पीड आप बना के चलेंगे कंटिन्यू तो आपको दो छत्तीस किलोमीटर तक का ड्राइव रेंज देखने को मिल जाता है। एक कमेंट आया हुआ है जिसमें पूछा जा रहा है कि क्या इसमें 100 परसेंट इंडियन पार्ट्स यूज किया गया है या चाइनीज़ पार्ट्स यूज़ किया गया है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में आपको 99 परसेंट इंडियन पार्ट्स यूज़ करता हुआ देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपको 99 परसेंट इंडियन पार्ट्स यूज किया गया है। एक परसेंट पार्ट्स जो है उसको इंपोर्ट किया गया है, जिसको आप मान सकते हैं कि बाहर से मंगवाया गया है। तो एक परसेंट के चलते आप इसको नहीं बोल सकते कि चाइनीज़ का ये प्रोडक्ट है या चाइनीज़ का ये नाम है या ब्रांड है, जो भी है, बट ये जो है 99% मैन्युफैक्चरिंग किया गया है इंडियन पार्ट्स के द्वारा। और कंपनी ने ऐसा बोला है कि एक परसेंट जो है जो बाहर से वो इंपोर्ट कर रहे हैं उसको भी ये कुछ टाइम बाद घरेलू अपने इंडियन मार्केट में ही, इंडियन में ही मैन्युफैक्चरिंग करने वाले हैं। तो दोस्तों ऐसे ही सारे और भी कमेंट हैं जिसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है और मुझे लगता है कि फ़िलहाल के लिए इस वीडियो को यहीं रोकना अभी सही होगा। और अगर जो भी और भी आप लोगों को कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं या आप मुझे Instagram पर डीएम कर सकते हैं। और आप अगर बाइक रिलेटेड न्यूज़ से अपडेट रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आगे भी और भी काफ़ी सारे ऐसे जो कमेंट है, जो इंपॉर्टेंट कमेंट है, उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करने की कोशिश करूँगा। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए राइड विथ बाइक।